चारा घोटाले की तर्ज पर मध्यप्रदेश में हुआ राशन घोटाला। बाइक ऑटो के नंबर पर बने बड़ी गाड़ियों के बिल। मध्यप्रदेश में टेक होम राशन स्कीम में बड़े पैमाने पर घोटाले की बात सामने आई है। राज्य के महालेखाकार ने इस योजना में फर्जीवाड़े की तरफ इशारा किया है। रिपोर्ट के मुताबिक जिन ट्रकों में 11,000 टन के पोषण आहार का वितरण यानी कि पोषण आहार को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए किया गया है, वे असलियत में मोटरसाइकिल और स्कूटर निकले हैं। यानी कंपनियों ने मोटरसाइकिल से ट्रक की क्षमता वाला पोषण आहार ढोने का अविश्वसनीय काम किया है। यह घोटाला भी बिहार के चारा घोटाले की तरह ही है। इस बात का खुलासा अकाउंटेंट जनरल की ऑडियो रिपोर्ट में हुआ है। रिपोर्ट में बताया गया है कि लगभग 110 करोड़ रुपए का पोषण आहार तो सिर्फ कागजों में ही बट गया है। रिपोर्ट के मुताबिक जिन ट्रकों में 1100 टन के पोषण आहार का परिवहन किया गया है, अभी असलियत में मोटरसाइकिल स्कूटर निकले हैं। यानी कंपनियों ने मोटरसाइकिल से ट्रक की क्षमता वाला पोषण ढोने का काम ही नहीं किया, बल्कि फर्जी परिवहन के लिए कंपनियों को सात करोड़ रुपए भी अफसरों ने दिए हैं। ऑडिटर जनरल ने इसकी जांच की तो अब हड़कंप मच गया है। Uttar Pradesh में महिला एवं बाल विकास के तहत काम करने वाली आंगनवाड़ियों में कुपोषित और गर्भवती महिलाओं को पोषण आहार वितरित किया जाता है। पोषण आहार पहुंचाने की जिम्मेदारी निजी कंपनियों को दी गई है। ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट के मुताबिक कंपनियों ने परिवहन के लिए जिन ट्रकों के नंबर दिए थे, उनके रजिस्ट्रेशन नंबर की जांच मध्यप्रदेश समेत उन तमाम राज्यों की परिवहन विभाग की वेबसाइट से की गई है, जहां बताया गया है कि इन वेबसाइट पर ट्रक के नंबर स्कूटर, मोटरसाइकिल, कार और ऑटो में पाए गए हैं। यानी कंपनियों ने पोषण आहार का वितरण करने की बजाय सिर्फ कागजों में ही एंट्री दिखा दी है। जांच रिपोर्ट में भोपाल, छिंदवाड़ा, धार, झाबुआ, रीवा, सागर, सतना, शिवपुरी जिला में करीब सत्तानवे हजार मैट्रिक टन पोषण आहार स्टॉक में होना बताया था, जबकि करीब सतासी हजार मीट्रिक टन आहार बांटना बताया है। यानी करीब 10 टन आहार गायब था। इसकी कीमत करीब बासठ करोड़ रुपए है। इसी तरह शिवपुरी जिले के दो विकासखंड हैं, खनियाधाना और कोलासर। इनमें सिर्फ आठ महीने के अंदर पाँच करोड़ रुपए के पोषण आहार का भुगतान स्वीकृत किया गया था। और तो और इनके पास स्टॉक रजिस्टर तक नहीं मिला, जिसके चलते पोषण आहार में आने जाने की कोई एंट्री नहीं है। यही नहीं, बिना किसी प्रक्रिया के अधिकारियों ने फर्मों के भुगतान भी कर दिए हैं। प्रदेश में सरकार ने पोषाहार की गुणवत्ता की जांच लैब से भी कराई, जिसमें पाया गया कि प्रदेश की विभिन्न फर्मों में करीब चालीस हजार मैट्रिक टन पोषण आहार घटिया गुणवत्ता वाला बांट दिया गया है। तो देखिए चारा घोटाले की तर्ज पर मध्यप्रदेश में हुए राशन घोटाले पर हमारी रिपोर्ट।